नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के महाराशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है।
दोस्तों, आज का दिन आपके लिए गृह स्थिति बहुत ही अच्छी बनी हुई है। आपका समझदारी पूर्ण व्यवहार और उचित आचरण नुकसान को भी फायदे में परिवर्तन करने में समक्ष रहेगा। लेन देन संबंधी गतिविधियों में आपको फायदा होगा और उधार दिए हुए पैसे की वसूली भी संभव है। शुभ समाचार मिलने से मन प्रसन्न रहेगा और आप अपने प्रबल इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास के सहारे आप कई महत्वपूर्ण कार्यों को अंजाम देने में समर्थ रहेंगे और उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। कर्म धर्म के मामले में भी रुचि बनी रहेगी। स्थिति बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। सामाजिक गतिविधि में उपस्थित रखने से संपर्क का दायरा बढ़ेगा। कोई मुश्किल राह आसान होने से संतुष्ट का भाव रहेगा। दैनिक कार्य सुगमता से संपन्न होते जाएंगे। युवाओं को अपने करियर से संबंधित कई उपलब्धि हासिल हो सकती है। किसी निजी संपर्क के द्वारा कोई खास समाचार मिल सकता है जो कि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगी। कुछ विपरीत परिस्थितियां सामने आएगी, परंतु आपका योजनाबद्ध तरीके से अपने दिनचर्या व कार्य को व्यवस्थित रखना आपको निश्चित ही सफलता देगा। परिवर्तनशील गृह स्थिति बनी हुई है। इस बेहतरीन समय का सदुपयोग करना आपकी कार्य क्षमता पर निर्भर है। अपने किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर सामंजस्य की स्थिति में किसी नजदीकी व्यक्ति के साथ सलाह मशवरा जरूर करें, आपको अवश्य फायदे होंगे। दोस्तों, आपके लिए आज का परिस्थितियां बहुत ही अनुकूल है। समय पर सही निर्णय लेने से आपकी कई परेशानियां हल हो जाएगी। युवाओं को सामाजिक कार्य तारीफ के लिए काबिल होंगे। मित्रों और परिजनों की ओर से चल रही कोई गलतफहमी दूर होगी। किसी शुभ सूचना से उत्साह और ऊर्जा का संचार होगा। महिलाओं के लिए दिन बहुत ही अनुकूल है। पिछले काफी समय से चल रही कोई चिंता दूर होगी। ध्यान रखें कि स्वयं के विकास के लिए थोड़ा अत्यधिक श्रम करना जरूरी है।
दोस्तों, व्यस्तता के साथ साथ कुछ समय अपने व्यक्तित्व को और अधिक निखारने में भी जरूर लगाएं। मीडिया इंटरनेट के माध्यम से कोई महत्वपूर्ण सूचना मिलेगी जिस पर ध्यान देना आपके लिए लाभदायक रहेगा। समय का उचित सदुपयोग भी करें। परिश्रम और मेहनत की अधिकता रहेगी। मन चाहे काम समय पर पूरी भी हो जाएंगे। आपकी संवेदनशीलता और घर परिवार की व्यवस्था को भी उचित बनाए रखें। युवाओं को अपने किसी खास हुनर को निखारने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। दोस्तों, आपके ऊपर भगवान की कृपा भी बनी हुई है। आप कोई भी कार्य करेंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलेगी। अपने कार्य को प्रैक्टिकल दृष्टिकोण से अंजाम दें। यह समय भावनाओं में बहने का नहीं है। अगर कहीं पैसा रुका हुआ है तो उसके मिलने की उम्मीद है। घर के रखरखाव संबंधी कार्य में भी रूपरेखा बनेगी। दोस्तों, अत्यधिक गतिविधियों के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। इससे मानसिक सुकून भी मिलेगा। इस समय दिल की बजाय दिमाग की आवाज का प्राथमिकता दें। नई संभावना मिलेगी और आपके लिए लाभदायक भी रहेगी। दोस्तों, विद्यार्थी और युवा वर्ग अपने किसी लक्ष्य को हासिल करने पर गर्व महसूस करेंगे। आज महिलाओं के लिए विशेष तौर पर बेहतर परिणाम देने वाला है। किसी पारिवारिक संबंध गंभीर मुद्दे पर विचार विमर्श भी होगा, जिनका नतीजा भी सकारात्मक रहेगा। दोस्तों, आपके नेगेटिव की बात करें तो नजदीकी लोग ही आपके कार्य में रुकावटें उत्पन्न कर सकते हैं। इस समय कागजात और पारिवारिक जिम्मेदारियों के बीच तालमेल बिठाने की चुनौती रहेगी। कोई भी लोन या ऋण लेते समय सोच विचार अवश्य करें। तो दोस्तों, दूसरों की समस्या को सुलझाने में आपके व्यक्तिगत काम रुक सकते हैं। ज्यादा उदारता रखना भी उचित नहीं है। बच्चों की कोई गतिविधि परेशान कर सकती है। दोस्तों, हो सके तो कानूनी मामलों से संबंधित लापरवाही न करें। किसी भी मुद्दे पर बातचीत करते समय उचित शब्दों का चयन करें। वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। दोस्तों, आपकी उन्नति को देखकर आपके ही दोस्त, आपका कोई मित्र ही धोखा दे सकता है, जिसकी वजह से मन मस्तिष्क में कुछ तनाव रहेगा। व्यर्थ की उलझने में बढ़कर अपना समय बर्बाद ना करें। पुरानी नकारात्मक बातों को अपने ऊपर हावी न होने दें। कुछ समय आत्ममनन और आत्ममंथन में भी लगाएं। गुस्से और जल्दबाजी जैसी खामियों पर काबू रखना जरूरी है, क्योंकि दोस्तों, गुस्सा करने से आदमी कभी भी आगे नहीं बढ़ता है। गुस्से पर काबू रखेंगे तो अवश्य आप आगे बढ़ेंगे और कई नई चमत्कारी हासिल करेंगे। दोस्तों, विपरीत परिस्थितियों में घबराने की बजाय सकारात्मक बने रहना जरूरी है। किसी नजदीकी संबंधी के रुखे व्यवहार से मन विचलित रह सकता है। इसका असर आपकी कार्य क्षमता पर भी पड़ेगा। दूसरों की बातों में आने की बजाय अपने निर्णय स्वयं ही लें। अच्छा भी रहेगा और बुद्धिमानी भी होगा, क्योंकि दोस्तों, दूसरे आदमी आपको तरक्की को देखकर हमेशा गड्ढे में ही गिराने की कोशिश करेंगे। इसलिए दूसरे की बात नहीं माने, अपने ही स्वयं बात मानकर अपने निश्चय से काम करें।
दोस्तों, व्यवसाय में आपका भाग्य सहयोग कर रहा है। किसी व्यवसायिक लक्ष्य को हासिल करने में आप समक्ष रहेंगे। जल्द ही उचित ऑर्डर भी मिलेगा। दोस्तों, पब्लिक डीलिंग करते समय क्लाइंट के साथ वाद विवाद में पड़ना नुकसानदायक हो सकता है। हालांकि कामकाज को लेकर बनाई गई कोई योजना लाभदायक रहेगी। आय और व्यय में समानता रहेगी। सरकारी सेवा में लगे लोगों को मन मुताबिक अथॉरिटी मिलेगी। दोस्तों, व्यावसायिक पार्टियों के साथ हिसाब किताब करते समय पारदर्शिता रखें, इससे संपर्क मजबूत होंगे। दोस्तों, इस समय नेटवर्किंग और सेल्स से संबंधित लोगों के लिए समय अनुकूल है। इस समय पारिवारिक गतिविधियों में कुछ सुधार आएगा, लेकिन आर्थिक स्थिति अभी यथायथ रहेगी। व्यवसायिक योजना पर गंभीरता से काम करना होगा। नौकरी में क्लाइंट के साथ अपना व्यवहार मधुर और संयमित रखें। दोस्तों, व्यापार में अतिरिक्त व्यवस्था उचित बनाए रखें। कार्य प्रणाली में परिवर्तन करने की जरूरत है। अगर आप कारोबार में कोई नया प्रोग्राम कर रहे हैं तो प्रयासरत रहें। प्रोडक्शन के साथ साथ मार्केटिंग पर भी ध्यान दें। नौकरी में स्थिति अभी यथावत ही रहेगी। दोस्तों, इस समय व्यवसायिक गतिविधियों पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। कुछ परेशानियां आएगी, लेकिन आप अपने साहस और हिम्मत से उन्हें हल भी कर लेंगे। प्रॉपर्टी संबंधी कार्य में पेपर आदि अच्छी तरह से चेक कर लें। नौकरी में सहयोगियों के मामले में हस्तक्षेप न करें। वहीं बात करें तो लव लाइफ की, पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी। घर में कोई मांगलिक आयोजन भी योजना बनेगी। दोस्तों, विवाह संबंधित उचित रिश्ता आ सकता है। प्रेम विवाह के लिए प्रयासरत लोगों को पारिवारिक सहमति मिल सकती है। मुश्किल समय में आपको जीवन साथी और परिवारजनों का सहयोग मिलेगा। दोस्तों, पति पत्नी के बीच चल रही गलतफहमी दूर होगी। किसी नजदीकी रिश्तेदार की ओर से कोई खुशखबरी मिलने से प्रसन्नता रहेगी। पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा। गलत संबंधों से दूर रहें। घर के मामलों को आपसी सामंजस्य से सुलझाने का प्रयास करें। प्रेम संबंधों के मामलों में एक दूसरे के लिए सम्मान रखें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। सिर्फ अत्यधिक व्यस्तता की वजह से थकान हो सकती है। दूसरों के मामले में अपनी ऊर्जा व्यर्थ ना करें। दोस्तों, लापरवाही की वजह से स्वास्थ्य कुछ नरम रहेगा, लेकिन थोड़ी सी सावधानी और व्यवस्थित दिनचर्या आपको स्वास्थ्य में ऊर्जावान रखेगी। अत्यधिक कारोबार की वजह से पैरों में दर्द और सूजन की समस्या हो सकती है। उचित आराम करना जरूरी है। व्यायाम को दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। कुछ समय सकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के सानिध्य में भी व्यतीत करें। इससे आपका आत्मविश्वास और मनोबल बढ़ेगा। हल्की फुल्की मौसमी बीमारी जैसे जुकाम की स्थिति रह सकती है। लापरवाही न करें, आयुर्वेदिक इलाज लें। दोस्तों, रोज सुबह योगा और व्यायाम करें, आपका शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, गणेश जी को सिंदूर अत्यंत प्रिय है। बुधवार के दिन ग्यारह दुर्वा पत्तियां श्री गणेश के पेट पर चिपकाएं। श्री गणेश को बुधवार के दिन चार मोदक या लड्डू का भोग लगाएं। श्री गणेश को अपनी ताकत बनाना है तो लाल गुड़हल का फूल उनके सिर पर चढ़ाएं और सूखने पर उसे पर्स में रख लें।
इससे दोस्तों आपका पर्स में पैसा कभी नहीं घटेगा। साथ ही साथ मां लक्ष्मी की कृपा आप पे बने रहेंगे और आपके घर में धन की वर्षा होंगे।
दोस्तों आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक एक है। दोस्तों भगवान गणेश जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में ओम गणेशाय जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।